इर्मयाह भविश्वक्ता की पुस्तक अध्याय आठ इर्मयाह भविश्वक्ता की पुस्तक अध्याय आठ यहवा की यहवानी है कि उस समय यहुदा के राजाओं, हकिमों, याजकों और भविश्वक्ताओं और यरुश्लेम के और रहने वालों की हड्दिया कबरों में से निकाल कर सुरिय, चंद्रमा और आकाश के सारे गन के सामने फैलाई जाएगी क्योंकि वे उन्ही से प्रेम रखते, और उन्ही की सेवा करते, और उन्ही के पीछे चलते, और उन्ही के पास जाया करते, और उन्ही को दंडवत करते थे, और वे न तो इकटी की जाएगी, और न कबर में रखी जाएगी, बरन खाद के समान भूमी के उपर पड़ी तब जीवन से अधीक मृत्य ही को चाहेंगे। सिनाव के यहवा की यही वानी है। फिर तू उनसे यह भी कहा कि यहवा यो कहता है कि जब कोई गिरता है तब क्या वह फिर नहीं उठता। जब कोई भटक जाता है तब क्या वह लवट नहीं आता। फिर क्या कारण है कि यह यरुश्लेमी लोग सदा अधीक दूर दूर भटकते जाते हैं, यह छल को नहीं छोड़ते और फिर लवटने से इनकार करते हैं। मैंने ध्यान दे कर सुना, परंतु यह ठीक नहीं बोलते, इनमें से किसी ने अपनी बुराई से पच्टा कर नहीं कहा कि हाई, मैंने यह क्या किया है। जैसा घोड़ा लड़ाई में वेक से दवड़ता है, वैसे ही इनमें से एक एक जन अपनी दवड़ में दवड़ता है, आकाशका लग-लग अपने नियत समयों को जानता है, और पंडुकी और सुपाबेना और सारस भी अपने आने का समय रखते हैं। परंतु मेरी प्रजा यहोवा का नियम नहीं जानते। तुम क्योंकर कह रहे हो कि हम तो बुद्धिमान हैं, और यहोवा की दीव हुई विवस्ता हमारे पास है। परंतु उनके शास्त्रियों ने उसका जुटा विवरन लिखकर उसको जुटा बना दिया है। बुद्धिमान लज्जित हो गए है। वे विस्मित हुए और पकड़े गए। देखो उन्होंने यहोवा के वच्चन को निकम्मा जाना है। सो बुद्धि उनमें कहा रही। इसकारण मैं उनकी स्त्रियों को दूसरे पुरुशों के और उनके खेत दूसरे अधिकारियों के वच्च में कर दूँगा। क्योंकि छोटे से लेकर बड़े तक वे सब के सब लाल्ची है। और क्या भविशवक्ता, क्या याजक वे सब के सब छल के काम करते हैं। और उन्होंने शान्ती है, शान्ती है। ऐसा कहे कर मेरी प्रजा के घाव को उपर ही उपर चंगा किया। परंतु, शान्ती कुछ भी नहीं। क्या वे गुरुनित काम से लज्जित हो गए? नहीं, वे कुछ भी लज्जित नहीं हुए। वे लज्जित होना जानते ही नहीं। इस कारण जब और लोग निचक खाएंगे, तब वे भी निचक खाएंगे। और जब उनके दंड का सम पर दूँगा, न तो उनकी दाखलताओं में दाख पाई जाएगे, और न अंजिर के वुक्ष में अंजिर, बरन उनके पत्ते भी सुख जाएगे। इस प्रकार जो कुछ मैंने उन्हें दिया है, वहां उनके पास से जाता रहेगा। हम क्यो बैठे हैं? आओ, हम चलकर तो यहोवा के विरुद्ध पाप किया है, इसलिए उसने हमको वीश पिलाया है, हम शान्ती की बाट तो जो होते थे, परन्तु कुछ कल्यान नहीं मिला, और अच्छी दशा हो जाने की आशा करते तो थे, परन्तु घबराना ही पड़ा है, घोडों का फुराना दान से सुन उने आकर हमारे देश को और जो कुछ उसमें है और हमारे नगरों को वासियो समेत नाश किया है, क्योंकि देखो, मैं तुम्हारे बीच में ऐसे साप और नाग भेजूँगा, जिन पर मंत्र न चलेगा, और वे तुमको डसेंगे, यहोवा की यही वानी है, हाई हाई, इस कि दशा में मुझे शांती कहां से मिलेगी, मेरा रध है भीतर ही भीतर तडपता है, क्योंकि मुझे अपने लोगों की चिलाहट दूर के देश से सुनाई देती है, क्या यहोवा सियोन में नहीं है, क्या उसका राजा उसमें नहीं, उन्होंने मुझको अपनी खोदी हुई मूर्तो और परदेश की व्यर्थवस्तों के द्वारा क्यों क्रोध दिलाया है? कटनी का समय बीद गया, फल तोड़ने की कृतु भी बीद गयी, और हमारा उद्धार नहीं हुआ, और अपने लोगों के दुख से मैं भी दुखित हुआ, मैं शोक का पहिरावा पहिने अती अ वैद्य नहीं, यदि है, तो मेरे लोगों के घाव क्यों चंगे नहीं हुए?